मैं एस्वन्त कुमार आप सभी का स्वादत करता हूँ इडियन 24 नियूज में आज का मुँखे समचार ये है कि साउथ दिहार पावर डिस्टिविउशन कंपनी के अंतरगत अपने ग्राहकों का विजली वील कलिक्सन और मीटर रेडिंग का काम कर रहे क्वेश कॉप के अधिकारी एक बेहत ही दर्ब नाथ दुर घटना के चपेट में आने से ससांग सींग की घटना पर ही मौत हो गए और दो लोग अंभीर रूप से घायल बताया जा रहे हैं यह घटना उस्तर प्रदेश के चौंदोली जीला के सकल्डिहां के पास तब घटी जब ससांग सी अपनी साकर्मी अविसेख सींग जो गया से हैं और अरंगाबाद के रंजन कुमार के शार्थ अपने उच अधिकारी को उनके आवास सैथ को छोड़ कर डेहरी के लिए घर लोट रहते तेज रफ्तार से चल रही चरपहिया वाहन पर गाड़ी ड्राइब कर रहे ससांग कुमार नेंतरंग हो जाने से गाड़ी एक गड़े में जागरी जिसका रंग ससांग कुमार की घटना स्कल परिमौत हो गई और रंजन कुमार तता विसेख को गंभीर हालत में लोकल पताल में भर्ती कराया रहा है जहां रंजन कुमार की हालत जिंका जनक बताई जा रही है उदर पुलिस प्रसासन ने ससांग के परिवार को जनकारी लेकर उनकी मृत्यों की पूष्टी की है जिसके बाद उनकी पत्मी मृत्यी सीकी रोरों कर हुरा हाल है